साथ अक्टूबर को जब एजरैल पर हमला हुआ तो उसकी सेना खायब थी सबसे एडवांस मानी जाने वाले इजरैल की खुख्या अजेंसी को हमले की भनक तक नहीं लगे इजरैल की एलीट यॉनेट पूरी तरह से फेल हो गए नेतन याहू और उनकी गबिनेट को समझ में नहीं आया कि ये हो क्या रहा है इसा पहली बार था जब इजरैल पर इतना बड़ा अटेक हुआ इजरैल पूरी तरह नाकाम हो गया लेकिन उसकी एक बैटालियन थी जो पूरी तरह अलर्ट थी और इस बैटालियन को इजरैल में बिल्ली बैटालियन के नाम से जाना जाता है ये बिल्ली बैटालियन क्या है इस बैटालियन की ताकत क्या है ये इस्रेल की सबसे खूंखार पोर्स बनकर अचानक कैसे उपरी है? ये समझने के लिए सबसे पहले 7 अक्टूबर का उपरेशन देखे जब हमास ने इस्रेल पर 175,000 रोकेट दागे घाजा पट्टी से हुए हमले के बाद एस्रेल के प्रधानमंत्री ब्यनमिल नेतन्याहू ने जंग का ऐलाम कर दिया और फिर जो हुआ ये तस्वीरें उसकी गबाही दे रही है लेकिन नेतन्याहू जंग का ऐलाम कर दिया उससे पहले इस्रेल की एक ऐसी यूनिट एक्टिव हो गई जिसने हमास के हमले को कमजोर कर दिया यही यूनिट एस्रेल में बिल्ली बटैलियन के नाम से जानी जाती है इसी बिल्ली बटैलियन ने हमास के हमले को पूरी तरह कामयाब नहीं होने दिया इस बिल्ली बटैलियन में 70% से ज़्यादा कमांडो लड़कियां है ये लड़कियां इस्रेल में शीरनी कही जाती है इस्रेल की स्पूर्स को असल में काराकल बटैलियन कहा जाता है ये बटैलियन इतनी खदरनाक है कि जिस मिशन को पूरा करने की ठान ले उसे अंजाम तक पहुचा कर ही दम लेती है इस बार भी यही हुआ, साथ अक्टूबर को हुए हमले के बार बिल्ली बटैलियन एक्टिव होई और उसकी 13 कमांडो लड़कियों ने हमास के 100 लड़ाकों को मार दिया आईडियव की महिला कॉमबैट फोर्स की ये टीम कैसे काम करती है इसको कमांड कौन करता है, काराकल यानि बिल्ली बटैलियन में शामिल होने के लिए महिला जवान को कितनी खतरनाथ क्रेणिंग से गोजरना पड़ता है ये सब आपको बताएंगे, लेकिन सबसे पहले आप बिल्ली बटैलियन के ओपरिशन हमास के बारे में जान लीचे कि कैसे सिर्फ तेरा कमांडर ने हमास के मिशन को पूरा होने से पहले, उसे फेल कर दिया हमास के हमले की जानकारी मिलते ही कर्मल बेन यहुदा अपने तेरा सैनिकों के साथ मिसर की सीमा के पास इसरैल के सूफा मिलिटरी बेस पर पहुँची यहीं पर हमास ने हमला किया था और वहां पहुँचते ही इस बिल्ली बटैलियन की कमांडों ने लड़ना शुरू कर दिया सूफा मिलिटरी वेस पर पहुँचने पर बिल्ली बटैलियन ने देखा कि हमास ने कम से कम पचास इस्रेली सैनिकों को बंधक बनाया हुआ है दोनों करफ से जबरदस्त लड़ाई हुआ इस्रेल का धावा है कि लगातार चार घंटे तक पारिंग में करनल बेम यहूदा और उनकी साथी कमांडर ने हमास के कई लड़ाकों को मार गिरा है हना कि इस दोरान बिल्ली बटैलियन के कुछ कमांडों भी गायल हो गए लेकिन करनल बेम यहूदा का इरादा डिगा नहीं और वो टटी रहे इस दोरान इस्रेल की नेवी के कमांडर भी हमास से लड़ने सूपा मिलिटरी योनिट पहुँच गए यह लड़ाई करीब 14 घंटे थक चली जिसमें बिल्ली बटैलियन ने सौ हमास लड़ाकों को मार गिराया और अपने साथी सैनिकों को भी छोडा लिया 14 घंटे का यह ओपरेशन इसरेल के सैन इतिहास में बड़ा मुकाम पा चुका है इस ओपरेशन के बाद पूरे इसरेल में कर्नल बेन यहूदा और उनकी टीम हीरो बन गई है हर कोई इसरेल के इस बिल्ली बटैलियन की तारीफ कर रहा है लेकिन इके पहली बार नहीं है जब कर्नल बेन यहूदा इतनी बहादुरी के साथ लड़ी और अपने सैनिकों की जान बचाए साल 2014 में भी बेन यहूदा मिस्र बॉर्डर पर इसी तरह के ओपरेशन के दोरान जट्मी हो गई थी लेकिन उन्होंने हार नहीं माने और युद में एक दुश्मन को मार गिराया था इसरेयल की बिल्ली बटैलियन वाकई बहुत ख़तरनाग फोर्स है अब ये भी समझ लीजे कि ये बिल्ली बटैलियन काम कैसे करती है दरसल इस ख़तरनाग बटैलियन में महिला और पोरुष दोनों सैनिक मिलकर काम करते हैं किसी भी ओपरेशन को अन्जाम देते हैं खास बात ये कि इस बटैलियन में महिलाओं की तादाद पोरुषों के मुकाबले काफी ज़ादा है बिल्ली बटैलियन में करीब 70% दी महिला सैनिक होती है जबकि 30% पोरुष सैनिक ये बटैलियन 2004 में बनाई गई थी दरसल काराकल बिल्ली की एक प्रजाती है इसी तरह इस फोर्स को बिल्ली बटैलियन का नाम दिया गया है इस बटैलियन कमिशन मिस्र और जॉडन की साथ इस्रेल की सीमा के नेकरानी करना है ताकि इस्रेल की सीमा में किसी भी तरह की कोई घुस पैठ ना हो पाए इस्रेल की सेना में महिलाओं की तादाद जयादा है करीब 2 लाख एक्टिव सैनिकों में 50,000 महिलाएं है किसी भी उपरेशन में ये बराबर से शरीक होती है इसराइल की कराकल बैटेलियन की कामियाबी का रेट बहुत ज्यादा है हमास के अटेक के बाद कई मोर्चों पर इन्होंने सफल उपरेशन किया और अभी भी इन महिला सैनिकों की तैनाती कई मोर्चे पर की गई है बैटेलियन गाजा में हमास का शिकार करने उत्रे की मिस्र के बॉर्डर पर बिल्ली बैटेलियन ने जिस तरह से उपरेशन को अंजाम दिया है हो सकता है उसके बाद नेतनियाहू इस यूनिट को गाजा में ग्राउंड उपरेशन के लिए भीजना चाहें क्योंकि इसरेल के सामने गाजा के अंदर हमास सबसे बड़ा दुश्मन है लेकिन नेतनियाहू के सामने मुश्किल ये कि गाजा के बाहर हिजबुला ताक लगाए बैठा है कि कब इसरेल पर हमला किया जाए अगर इसरेल की सेना फिलिस्तीन के गाजा में गुसी तो वो उत्तरी सीमा की तरफ से इस्राइल पर चड़ाई कर देगा इस्राइल और लेबनन के बीच करीब 130 किलो मीटर लंबा बॉर्डर है यहां संयुक्त राश्ट की शांती से न तैनात रही है इसमें भारत की फॉज भी शामिल है इस स्वक्त इस्राइल को गाजा से जादा इस बॉर्डर की टेंशन है क्योंकि अगर इस्राइल गाजा में घुसा तो हेजबुल्ला उत्तर की तरफ से इस्राइल पर हमला बोल देगा लेकिन इस स्वक्त इस्राइल के सेर पर बदले का खून सबार है इस्रेल एक के बाद एक हमले घाजा पर कर रहा है इस वक्त 42 प्रतिशत घाजा बरबाद हो गया है रोजाना सैक्रों लोगों की जान जा रही है फिलिस्तीन के स्वास्ति विभाग का दावा है कि पूरा मेडिकल सेटप तबाह हो चुका है घाजा के अंदर खून खराबा जारी है जंग यूही जारी रही तो बरबादी के आंकड़े बढ़ना तै है फिलहार घाजा में हमास को मारने के लिए बंबारी के बीच इस्रेल और हिजबुल्ला को दोनों तरफ से इंतसार किया जा रहा है कि पहला हमला कौन है